Hello Everyone, Welcome to Bluebell Online Study Friends, आज इस वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश वान लाइनर जी के क्वेश्चन को क्विक रिवीजन परपस से रिवाइस करेंगे ये हमारे वीडियो का पार्ट 26 है इससे पहले के वीडियो आपको प्ले लिस्ट में अवेलेबल हो जाएगा तो चलिए Friends, वीडियो स्टार्ट करते हैं इसका अंसर है Friends, बिलासपूर उसके बाद नेक्स्ट है लोहल स्पीती कुलू, कांगडवा बिलासपूर में से कौन सा जिला, नवीन हिमाचल प्रदेश का भाग नहीं है इसका अंसर है Friends, बिलासपूर नेक्स्ट है बिलासपूर का प्रसिद रंग महल जो अब गोविन सागर में समा गया है इसका निर्मान कहलूर के किस शासक ने करवाया था इसका अंसर है Friends, राजा विजेचंद राजा विजेचंद के बारे में और भी महतपून उनको भी हम फटाफट से रिवाइस कर लेते हैं राजा विजेचंद का जो शासनकाल था 1889 से लेकर 1931 इस वी तक रहा और राजा विजेचंद ने रंग महल का निर्मान भी करवाया था और इसके अलावा राजा विजेचंद ने कोर्ड फीस जुडिशल स्टाम भी शुरू करवाया था राजा विजेचंद ने बिलासपूर शहर में पानी की सप्लाई भी शुरू करवाई थी इसके अलावा राजा विजेचंद ने बहादरपूर को अपनी ग्रिशम कालीन राजधानी बनाया था इसके अलावा राजा विजेचंद के शासनकाल में अमर सिंग वजीर थे और इसके अलावा राजा विजेचंद ने प्रथम विश्वियुत के दौरान अंग्रेजों की सहायता भी की थी तो ये कुछ ऐसे effects हैं जो exams में अक्सर पूछे जाते हैं इसके अलावा इन सभी questions को theory based में भी already discuss करा है जो की play list में हिमाचल GK के folder में available हो जाएगा उसके बाद next है बिलासपूर के किस राजा के काल में कहलूर और अन्ये शिमला पहाडी रियासते मुगलों के सरंक्षण में आ गई थी इसका answer reference राजा ज्यानचंद राजा ज्यानचंद के बारे में भी कुछ important facts को जान लेते हैं राजा ज्यानचंद ने 1570 इसवी में कहलूर का शासन संभाला था तो उनके शासनकाल का समय period भी याद रखना है 1570 इसवी में इसके अलावा राजा ज्यानचंद अकबर का समकालिम भी था और ज्यानचंद ने सरहिंद के मुगल वाइस राइक के प्रभाब में आकर इसलाम धरम को भी अपनाया था और ज्यानचंद के तीन बेटे थे जिन मेंसे दो बेटों ने इसलाम धरम को अपनाया था उन दो बेटों का नाम है राम और भीम इसके अलावा तीसरे बेटे का नाम है बीकचंद बीकचंद ने हिंदू धरम को ही अपनाया था और ग्यानचन का मकवरा आज भी किरतपूर पंजाब में देखा जा सकता है तो ये कुछ ऐसे important facts थे राजा ग्यानचन के बारे में जो हमें अकसर exams में देखने को मिलते हैं उसके बाद next question है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में गुजरों की आबादी सबसे जादा है या सर्व अधिक है इसका अंसर है friends बिलासपूर next है बिलासपूर का हिमाचल प्रदेश में विल्ये कब किया गया था इसका अंसर है 1 जुलाई 1954 इसवी को इसके अलावा दिस्टिक बिलासपूर का कुल शेतरफल है 1167 वर्ग किलोमेटर तो ये भी ध्यान रखना है और अगर परसंटेज में हम बात करें तो 2.10% और दिस्टिक बिलासपूर में कुल आवाद गाओं है 1060 ठीक है और टोटल ग्राम पंचाईते हैं 176 और विकास खंड है 4, विधान सभा शेतर भी 4 है और उप मंडल भी 4 है तथा तहसीले भी 4 है और उप तहसीले 3 हैं तो ये कुछ बेसिक सी डिटेल्स थी डिस्टिक बिलासपूर के बारे में नेक्स्ट है बहादूर गड किला बिलासपूर के किस राजा की? ग्रिशम कालीन राजधानी थी इसका अंसर है विजेचंद उसके बाद बचरेटू किला हिमाचर प्रदेश के किस जिले में स्थित थैं इसका अंसर है डिस्टिक बिलासपूर बूतपूर विलासपूर रियासत के कौन से शासक? महात्मा गांधी के पक्के अनुयाई थे इसका अंसर रेफरेंस राजा आनंद चंद राजा आनंद चंद के बारे में भी कुछ important facts जान लेते हैं क्योंकि ये डिस्टिक बिलासपूर के अंतिम राजा थे राजा आनंद चंद का शासनकाल 1928 से लेकर 1948 इसवी तक रहा और बिलासपूर रियासत के अनंद चंद अंतिम शासत थे और अनंद चंद नहीं चाते थे कि बिलासपूर का भारत में विल्य हो बिलासपूर को 9 अक्टूबर 1948 को गा शेणी का राजे बनाने के साथ ही 12 अक्टूबर 1948 को आनंद चंद को बिलासपूर का पहला मुख्य आयुक्त बनाया गया था तो ये कुछ important facts थे राजा आनंद चंद के बारे में उसके बाद next है सन 1910 वी में बिलासपूर के रंग महल का निर्मान किसने करवाया था इसका answer reference राजा विजय चंद उसके बाद next question है एक जुलाई 1954 में किस भाक सीर राजे का हिमाचल प्रदेश में विल्य हुआ था इसका answer reference बिलासपूर next है बिलासपूर के संस्थापक राजा वीर चंद किस शेतर से हिमाचल प्रदेश आये थे इसका answer है friends चंदेरी बुंदेल खंड जो किस थे थे मध्यपरदेश में राजा पीरचन बुंदेल खंड मध्यपरदेश चंदेरी के चंदेर राजपूत थे इसके अलावा वीरचन के पिता का नाम था हरी हर्चन जिसके पाँच पूतर थे वीरचन ने सत्लूश पारकर सबसे पहले रुहंड ठाकरों को हरा कर किला स्थापित किया था, जो बाद में कोट कहलूर किला कहलाया और इसके अलावा राजा वीरचन ने नेना गुजर के आगरे पर नेना देवी मंदिर की भी स्थापना की थी और उसके नीचे अपनी राजधानी बनाई थी और इसके अलावा राजा वीरचन ने 12 ठकुराईयों को अपने नियंतन में किया था, वो 12 ठकुराईया हैं, बागल, कुन्यार, बेजा, धामी, क्योंथल, कुठाण, जुबल, भगाट, भजी, महलोग, मांगल, उसके बाद है बलसन, तो इन 12 ठकुराईयों पर राजा उसके बाद नेक्स्ट है, बिलासपूर नगर की स्थापना किस ने की थी, इसका अंसर है फ्रेंट, दीबचन चंदेल, दीबचन चंदेल का शासन काल था 1650 इसवी से लेकर 1667 इसवी तक, राजा दीबचन ने 1654 इसवी में अपनी राजधानी सुनानी से बदल कर व्यास ग अपना भी की थी, राजा दीबचन ने दियो माटी माता का मंदिर भी बनवाया था, और राजा दीबचन ने राजा को जय देवा, राणा को राम राम और मिया को जय जय इस तरह के अविवादन की प्रथा भी शुरू करी थी, और राजा दीबचन को नदोन में 1667 इसवी म किस जिले की सीमा रोपड से लगती है इसका अंसर है फ्रेंट्स बिलासपूर नेक्स्ट है 1948 इस वी में बिलासपूर का आखरी राजा और पहला मुख्य आयुक्त कौन था इसका अंसर है राजा आनंद चन्थ नेक्स्ट है विजे चंत ने किस भवन का निर्मान किया इसका अंसर है रंग महल उसके बाद नेक्स्ट है बिलासपूर प्रजा मंडल ने बिलासपूर में सत्यग्रे कब शुरू किया था इसका अंसर है 1946 इसवी को नेक्स्ट है विलासपूर बैंक की स्थापना कब हुई थी इसका अंसर है फ्रेंज चंबा जिले के कुछ प्रसिद दर्रे हैं जैसे पादरी दर्रा है, कुक्ती है, पॉंटरी है, जालसू है, साच है और वसोधन दर्रा ये सबी दिस्टिक चंबा के प्रसिद दर्रे हैं, उसके बाद नेक्स्ट है, जलंदर और त्रिगत के राज-परिवारों के विस्तरित इतिहास की चर्चा करने वाले प्रतम विद्वान थे, इसका अंसर है फ्रेंस कौन थे वो प्रतम विद्वान? ए कनिंगम, ए कनिंगम के बारे में कुछ important facts है उनको भी जान लेते हैं जैसे friend हम सभी जानते हैं कि कुलू का प्राची नाम कुलूत था और इसका वर्णन सबसे पहले एलेंगजेंडर कनिंगम ने किया था और पुराणे ग्रंथों में कुलू को कुलूत देश के नाम से भी वर्णित किया गया है इसके अलावा कुलूत का वर्णन रामायन, विश्णू पुरान, महा भारत, मारकंडे पुरान, कलहन की राश तरंगनी में भी मिलता है और इसके अलावा कुलूत को वेदिक साहित्य में गंधर्वों की भूमी भी कहा गया है तो ये कुछ important facts थे उसके बाद next है विश्व प्रसिद मलाना गाओं किस दिले में स्थे थे इसका answer reference कुलू और मलाना गाओं अपनी प्राचीन संस्कृति के लिए आज भी बहुत famous है उसके बाद next question है रगुनाद की मूर्ती आयोध्या से कुलू कौन लाया था इसका answer reference दामोदर दास इसके पीछे एक interesting सी story है उसे भी जान लेते हैं जब रगुनाद जी के मूर्ती आयोध्या से कुलू लाए गई थी उस समय राजा थे जगत सिंग राजा जगत सिंग के बारे में डिसकस कर लेते हैं उसी से हमारे ये points भी clear हो जाएंगे राजा जगत सिंग का जो समय काल था शासन काल का 1637 से लेकर 1672 इस वी तक था एर राजा जगत सिंग को कुलू रियासत का सबसे शक्तिशाली राजा माना जाता था और मुगल समराट औरंगजेμ ने उन्हें कुलू के राजा की उपादी से समानित किया था और इसके अलावा कुलू के राजा जगत सिंग ने 1640 इसवी में दाराशीकों के विरुध विद्रो किया था और 1657 इसवी में उनके फर्मान को भी मानने से इनकार कर लिया था और इसके अलावा राजा जगत सिंग ने टिपरी के ब्रामन की आत्म हतिया के दोश से मुक्त होने के लिए राजपाट रगुनाद जी को सोप दिया था और राजा जगत सिंग ने 1653 इसवी में तो ध्यान रखना है कि राजा जगत सिंग ने 1653 इसवी में दामोदर दास जो के एक ब्रामन्ट थे उन्हें रगुनाद की प्रतिमा आयोध्या से लाने को कहा था और उसके बाद राजा जगत सिंग ने रगुनाद जी की मूर्ती कुलू में स्थापित करके राजपार्ट रगुनाद जी को सौप दी थी और इसके अलावा ये भी important fact है कि कुलू का जो दशेरा है वो राजा जगत सिंग के समय से ही कुलू ढालपूर के मैदान में आयोजित किया जाता है उसके बाद next है कुलू में वैशनव धरम का प्रचार कब हुआ था इसका अंसर है friends राजा जगत सिंग के समय में नेक्स्ट है रगुनाज जी की मूर्ती किस राजा के समय में स्थापित की गई थी जैसे कि अभी हम complete information राजा जगत सिंग के बारे में discuss कर चुके हैं तो इसका अंसर है राजा जगत सिंग नेक्स्ट है कुलू के किस स्थान को छोटी काशी कहा जाता है इसका अंसर है friends निर्मंड उसके बाद next question है एक जनवरी 1906 इस वी को गोपाल सिंग, भुरी सिंग, साहिले वर्मंद में से चंबा के किस शासक को नाइट हूट की उपादी से नवाजा गया था इसका अंसर है friends राजा भुरी सिंग, तो इन सभी राजाओं के बारे में विग जो important facts है उनको discuss कर लेते हैं, ये सभी राजा जो है वो चंबार त्रियासत के राजा थे, सबसे पहले हम राजा गोपाल सिंग के बारे में discuss कर लेते हैं राजा गोपाल सिंग का समयकाल 1870 से लेकर 1973 के बीच में था और उसने शेहर की सुंदर्ता के लिए कई काम किये थे और इसके अलावा राजा गोपाल सिंग के समयकाल में 1871 इसवी में लॉर्ड मायोचंबा आये थे, बहुत important fact है ये उसके बाद next है भुरी सिंग, राजा भुरी सिंग का समयकाल 1904 इसवी से 1919 इसवी तक रहा और सबसे important fact है कि राजा भुरी सिंग को 1 जनवरी 1906 इसवी में नाइठ हूट की उपादी से सम्मानित किया गया था और इसके आलावा भुरी सिंग संग्राली की स्थापना भी 1908 इसवी में राजा भुरी सिंग के द्वारा करी गई थी और साल 1910 इसवी में एक विजली घर का निर्मान करवाया था और इस विजली घर के निर्मान से चंबा शहर में विजली प्रदान की गई थी ये भी बहुत important fact है friends कि राजा भुरी सिंग ने प्रथम विश्वयुत के दोरान अंग्रेजों की सहायता भी की थी और राजा भुरी सिंग की मृत्यू हुई थी 1919 इस्वी में friends राजा साहिल वर्मन के बारे में discuss करने से पहले एक fact discuss कर लेते हैं जिन्होंने अभी-अभी exams की त्यारी करना start करा है उन्हें कुछ facts को लेकर थोड़ा confusion रहता है जैसे राजा साहिल वर्मन ने क्या किया था 920 इस्वी में चमबा शेहर की स्थापना की थी तो चमबा शेहर की स्थापना अगर question पूछा जाए किस ने की थी साहिल ये वर्मन ने 920 इस्वी में और इसी से similar एक और question आता है कि चमबा रियासत की स्थापना किस ने की थी तो चमबा रियासत की स्थापना की थी राजा मारू वर्मन ने 550 इस्वी में और राजा मारू वर्मन आयोध्या से आए सूर्य वंची राजा थे जिनोंने चमबा रियासत की स्थापना की थी और एक और थोड़ा सा एफेक्ट रहता है राजा मारू वर्मन तथा राजा मेरू वर्मन को लेकर तो मारू वर्मन और मेरू वर्मन ये दोनों अलग अलग राजा है जैसे मारू वर्मन के बारे में हम अभी डिसकस कर चुके हैं कि मारू वर्मन ने क्या करा था चंबा रियासत की स्थापना की थी ठीके और राजा मेरू वर्मन का शासनकाल था वो 680 इस्वी से शुरू तो इन तीन राजाओं में थोड़ी से जो points है उसमें बड़ा confusion रहता है इसके अलावा चाडिस्टिक चमबा को हमने बहुत ही अच्छे से एक-एक राजा और complete district चमबा को theory-based पे हमने discuss करा है वो सभी important facts आपको playlist में हिमाचल GK के folder पे available हो जाएगा जिसमें हमने district चमबा को completely discuss करा है तो वहाँ से आपके doubts और भी अच्छे से clear हो जाएंगे तो अभी हम राजा साहिले वर्मन के बारे में discuss कर लेते हैं राजा साहिले वर्मन ने 920 इसवी में चमबा शेहर की स्थापना के थी ठीक है और राजा साहिले वर्मन के 10 पुत्र और एक पुत्री थी और जिस पुत्री का नाम रखा गया था चमपावती राजा साहिले वर्मन ने क्या किया था कि उन्होंने अपनी पुत्री के नाम पर ही चंबा शहर का नाम रखा था चंबावती के नाम से ही ना चंबा का नाम रखा था और इसके अलावा राजा साहिले वर्मन की पत्नी ने जिनका नाम राणी नेना देवी था जिनने सुनेना के नाम से भी जाना जाता था उन्होंने पानी की अपूरती के लिए अपने प्राणों का वलिदान दे दिया था तब से रानी नेना देवी की याद में हर साल सूही मेला मनाया जाता है तो सूही मेला भी ध्यान रखना है और जो सूही मेला मनाया जाता है ये मेला खास कर महिल और बच्चों के लिए काफी फेमस है और साहिल ये वर्मन ने लक्षमी नारायन मंदिर, चंदर शेखर मंदिर, चंदर गुप्त और कामेश्वर मंदिर का भी निर्मान करवाया था और इसके अलावा राजा साहिल ये वर्मन का एक और इंपॉडेंट फेक्ट है योगी पूछा गया था कि एक जनवरी 1906 को इन सभी मैसे किस शासक को चंबा के किस शासक को नाइट हुड की उपादी से नवाजा गया तो किसे नवाजा गया था राजा भुरी सिंग को उसके अलावा फूल यात्रा पांगी के किलाड में अक्तुबर महीने में मनाया जाता है ठी के बारे में हम अभी डिसकस कर चुके हैं इसके अलावा पुराने समय में भर्मोर को ब्रापूर के नाम से जाना जाता था उसके बाद नेक्स्ट कोशन है पांगी के शिला लेखों के अनुसार चंबा के किस राजा ने एक हजार एक सो पांच इसवी के दोरान लोहॉल कंपि पर कबजा बनाये रखा था इसका अंसर राफ्रेंस जसाता वर्मन इसका र्यासत और रियासत का अंतिम शासक कॉन था इसका अंसर र्यासत चतर सिंग ओरंग जेब के सम कालिन थे 1678 रसवी में औरंग जेब ने सभी हिंदु मंदिरों को नश्ट करने का आदेश दिया था जबकि चतर सिंग ने ऐसा नहीं किया था राजा चतर सिंग ने कया गया इसके अपोजट चमबा के सभी मंदिरों पर कलश और छतर चड़ाए थे उसके बाद नेक्स्ट है चमबा रियासत के किस शासक ने सर्व प्रथम वर्मन उपादी का प्रयोग किया था इसका अंसर है राजा आदित्य वर्मन उसके बाद नेक्स्ट है 1657 इसवी के सुतंतरता संगर् शिरी सिंग ब्रिटिस सरकार के साथ था उसने अपने किस वजीर के साथ डलोजी में सेनिक भेजे इसका अंसर है फ्रेंस मिया अतर सिंग उसके बाद नेक्स्ट है किस समराट के शासन काल में चमबा पेंटिंग को सरंक्षण मिला इसका अंसर है राजा उदे सिंग उसके ब तथा जिसने चमबा के राजा साहिल वर्मन को दस पुत्रों एवं एक पुत्री का वर्दान दिया था इस कोशन को हम बहुत ही अच्छे से डिसकस कर चुके हैं फ्रेंज ठीके इसका अंसर है योगी चर्पतनाजी नेक्स्ट है जाती गिरी परियतक स्थल किस जिले में स्थित है इसका अंसर है चमबा नेक्स है लकरशा ब्रामन किस रियासत से संबंदित था इसका अंसर है चमबा नेक्स्ट है अजीद सिंग मेमोरियल कहा है इसका अंसर है पंचपुला डलोजी में इसके बाद नेक्स्ट है चमभा के किस राजा ने अपने रानियों के सती होने पर रोक लगाई इसका अंसर है उमेज सिंह राजा उमेज सिंह का शासनकाल 1488 से लिएकर 1364 भी तक रहा और राजा उमेज सिंग के शासनकाल में चम्बार राजे मंडी की सीमा तक फैल गया था और इसके अलावा उमेज सिंग का पुत्र राज सिंग राजनगर में पैदा हुआ और उमेज सिंग ने राजनगर में नारा महल बनवाया था और रंग महल की नीब भी उमेज सिंग ने इसका अंसर है त्रिवुवन रेखा देवी ने उसके बाद नेक्स्ट है चमबा के किस राजा के समय में चूहों को मारने पर पावंदी थी इसका अंसर है मूशान वर्मन उसके बाद नेक्स्ट है चमबा में चितरकला की कौन सी शेली विक्सित हुई इसका अंसर है वसोली श नेक्स्ट है चंबा के भटियात में क्रिशी अंदोलन कब हुआ इसका अंसर है 1896 में उसके बाद नेक्स्ट है 1932 में चंबा प्रजा सुरक्षा लीग का मुख्यालिये कहां पे था इसका अंसर है फ्रेंस लहॉल में नेक्स्ट है 1876 में चंबा में भू सुधारो को शुरू किया गया कर्नल रीड के द्वारा नेक्स्ट है कालीम बुनाई केंदर चंबा के किस स्थान पर स्थित है इसका अंसर है डलोजी नेक्स्ट है चंबा में प्राथमिक स्कूल और डागघर खोला गया 1863 में उसके बाद चंबा में शाम सिंग अस्पताल कब खोला गया इसका अंसर है 1890 में नेक्स्ट है चंबा के राजा शाम सिंग का शिक्षक किसे नियुक्त किया गया इसका अंसर है जॉन हैरी को 1878 में नेक्स्ट है चंबा के सरोल में भेड प्रजनल केंदर है और नेक्स्ट है चंबा में द और कार्या में स्थेत हैं, नेक्स्ट है हिडिंबा मंदिर, ये मंदिर डिस्टिक चंबा के महला में स्थेत हैं, और इस मंदिर का निर्मान राजा पृत्वी सिंग की नर्स बाटलू ने करवाया था, एक हिडिंबा मंदिर डिस्टिक चंबा के महला में स्थेत हैं, और एक औ सो पच्चानवे इसवी में करवाया गया था। Guess last year, Ghraza Krishan मनिर। यह मन्दिर, 18 sunt पच्चिस इसवी में इस मन्दिर काдж निर्मान करवाया था. जीद सिंह की रानी राधा जीने उसके बाद next है Sita Ram मंदिर, Sita Ram मंदिर का निर्मान, राजा पृत्वी सिंग की नर्स बाटलू ने करवाया था और ये मंदिर डिस्टिक चमबा में स्थेत है उसके बाद नेक्स्ट है हरीराय मंदिर, हरीराय मंदिर की स्थापना लक्षमन वर्मन ने करा था और ये मंदिर चमबा शहर में स्थेत है नेक्स्ट है मडी मेहश मंदिर, मडी मेहश मंदिर भरमोर में स्थित है जिसका निर्मान करा गया था मेरु वर्मन के द्वारा नेक्स्ट है शक्तिदेवी मंदिर, चम्बा के छत्राडी में स्थित है और इसका निर्मान भी राजा मेरुवर्मन के द्वारा कराया गया था और राजा मेरु वर्मन का शिल्पकार का नाम है गुगा शिल्पी, गुगा शिल्पी के द्वारा इस मंदिर को बनाया गया था, उसके बाद नेक्स्ट है छत्रारी यात्रा, छत्रारी यात्रा डिस्टिक चंबा में इस यात्रा को आयोजित किया जाता है, और इस यात्रा का जो समय होता है time period रहता है इसे September महीने में इस यात्रा को करी जाती है उसके बाद next है नर्सी मंदिर नर्सी मंदिर हिस्टिक चमबा के भरमोर में स्थित है और इसका निर्मान राजा युगांकर वर्मन की पत्नी त्रिभुबन रेखा के द्वारा करवाया गया था उसके बाद next है कामेश्वर महादेब मंदिर साहू और चमपावती मंदिर इस मंदिर की स्थापना राजा साहिली वर्मन के द्वारा की गए थी next है गोरी शंकर मंदिर गोरी शंकर मंदिर का निर्मान राजा युगांकर वर्मन के द्वारा करवाया गया था और इसके अलावा डिस्टिक चंबा में 84 मंदिरों का समू भी है और ये सभी 84 मंदिर अलग-अलग देवी देपताओं को डेडिकेट किया हुआ है नेक्स्ट है लक्षना देवी मंदिर लक्षना देवी मंदिर डिस्टिक चंबा के भरमोर में स्थित है और ये मंदिर महिशा सुर मर्दनी दुर्गा जी को समर्पित है और ये मंदिर गुगा शिल्पी के द्वारा बनवाया गया था जो कि मेरु वर्मन का बहुत ही प्रसित शिल्पकार था नेक्स्ट है लक्ष्मी नारायन मंदिर ये मंदिर चंबा शेहर में स्थित है और इस मंदिर का निर्माण राजा साहिली वर्मन के द्वारा करवाया गया था और इसकी अलावा लक्ष्मी नारायन मंदिर को छे मंदिरों का समू भी कहा जाता है next is गणेश मंदिर गणेश मंदिर डिस्टिक चम्बा के भॉर्मोर में स्थित है और ये मंदिर राजा मेरु वर्मन के दौरा बناया गया था next is भॉर्मोर यातरः भॉर्मोर यातरः का जो टाइम पेरिड रहता है वो अगस्थ महीने में रहता है I hope friends ये सभी content आपको informative लगा होगा वीडियो देखने के लिए thank you so much वीडियो को like और channel को जरूर subscribe कीजिए साथ ही well icon को press करना ना भूलिए ताकि इस तरह के informative वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके वीडियो देखने के लिए thank you so much जै हिंद जै भारत